धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। एक और जहां yogi सरकार पर हत्या कराने का आरोप लगाते हुए, जी हां, एक और जहां yogi सरकार पर सीधे हत्या कराने का आरोप लगाते हुए पूर्व सांसद अतीक अहमद और पूर्व विधायक अशरफ अहमद की बहन आयशा नूरी सुप्रीम कोर्ट की चौखट पर पहुंच गई हैं। अर्जी दाखिल करते हुए उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के किसी रिटायर्ड जज से या किसी निष्पक्ष जांच एजेंसी से पूरे मामले की तहकीकात कराने की गुहार लगाई है, दरखास्त की है, मुतालबा किया है। सुप्रीम कोर्ट में मामला भी सुना नहीं गया है, सुप्रीम कोर्ट का क्या फैसला आएगा अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन इसी बीच दूसरी ओर बड़ी खबर आ रही है। जी हां, इसी बीच दूसरी ओर बड़ी खबर आ रही है कि उत्तर प्रदेश में बाबा की पुलिस ने एक और तथाकथित बदमाश को एनकाउंटर में ढेर कर डाला है, यानी कि पुलिस के हाथों एक और बदमाश को मौत के घाट उतार दिया गया है। मरने वाला सवा लाख का इनामी बदमाश इत्तेफाक से, संयोग से मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक रखता है, जिसके बाद सवाल पैदा हो रहा है कि क्या उत्तर प्रदेश में 2024 से पहले चुन चुनकर इस तरह की वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है, या जिस वक्त आयशा नूरी सुप्रीम कोर्ट पहुंची है उसी वक्त मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले एक बदमाश को एनकाउंटर में ढेर किया जाना क्या कोई संयोग है या प्रयोग है? कैसे इसके राजनीतिक मायने निकाले जा सकते हैं और क्या हो सकते हैं, हर पहलू से आपको रूबरू कराने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले एनकाउंटर का हाल ही आपके सामने रख देते हैं। जी हाँ, एनकाउंटर का हाल ही आपके सामने रख देते हैं, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि आपको ये जानना चाहिए कि एनकाउंटर का सिलसिला उत्तर प्रदेश में शुरू कब से हुआ। आदित्यनाथ yogi जैसे ही 2017 में गद्दी पर बैठे, वैसे ही उत्तर प्रदेश में एनकाउंटर पर एनकाउंटर किए जाने लगे। अभी तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक 10,000 से ज्यादा एनकाउंटर्स किए जा चुके हैं। एक सौ पिचासी के करीब बदमाश बताकर लोगों को मौत के घाट उतारा जा चुका है। मरने वालों में ज्यादातर संख्या, लोग बताते हैं 60-70 के आसपास की जो संख्या है वो मुस्लिम कम्युनिटी से आने वाले लोगों की है। इसी के आधार पे लोग कह रहे हैं कि दलितों को, पिछड़ों को और मुस्लिम कम्युनिटी से आने वाले लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, वरना अपने सजातीय लोग खुलेआम घूम रहे हैं, बड़े-बड़े अपराधों को अंजाम दे रहे हैं, उनके खिलाफ चींटी भी को भी हिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। खैर, कुल मिलाकर खबर सामने आई है कौशाम्बी से। कौशाम्बी आप जानते ही हैं वो जिला जहां से केशव प्रसाद मौर्य आते हैं। यहाँ का मंझनपुर एक इलाका बताया जाता है। पुलिस की कहानी के मुताबिक एक, एक बदमाश है जो प्रतापगढ़ का रहने वाला है, सवा लाख का इनामी है, नाम है मोहम्मद गुफरान। यहाँ किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने आया था, लेकिन पुलिस ने पत्ता हिलने से पहले ही पेड़ को काट डाला। कैसे इस पूरे मामले की UP एसटीएफ के सीओ डीके शाही जानकारी दे रहे हैं। उनके हाव भाव को जरा गौर से देखिए, सुनिएगा, क्योंकि फिर आप समझ जाएंगे कि असल में एनकाउंटर उत्तर प्रदेश में होता कैसे है।
सुन लिया आपने डीके
गुफरान है प्रतापगढ़ का, कुख्यात अपराधी है। इस पर सवा लाख रुपए का रिवार्ड था और कई जिलों की पुलिस इसको काफ़ी समय से तलाश कर रही थी। उसी दरमियान पता चला कि ये कौशाम्बी जनपद में किसी बड़ी घटना को आज अंजाम देने वाला है, जिसको चेज किया जा रहा था। आज समदा के पास इसको रोकने का प्रयास किया गया। इसने पुलिस बल पर जान से मारने से अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी फायरिंग में घायल हो गया। घायल अवस्था में इसको अस्पताल भर्ती कराया गया, जहां दौरान इलाज इसकी मृत्यु हो गई।
कितना इनाम था?
इस पर एक लाख पच्चीस हजार रुपये का रिवार्ड था। एक लाख रुपए प्रयागराज जोन से और पच्चीस हजार रुपये सुल्तानपुर जिले से। इससे एक बत्तीस बोर का पिस्टल स्टार का, एक नाइन एम कार्बाइन और एक अपाची मोटरसाइकिल बरामद हुई है। इसका कई बड़े अपराधियों से संबंध है। अभी ये जांच का विषय है, जांच करेंगे, जो चीज तथ्य आएगा फिर बताया जाएगा। इसके गैंग के कई लोग जेल में हैं।
गिरफ्तार कैसे है? सुन लिया आपने डीके शाही को। पत्रकार ने सवाल क्या पूछ लिया कि इसके किस किस से संबंध है, तो साहब कह रहे हैं कि जांच करेंगे। कमाल के लोग हैं, सवा सवा लाख के इनामी घूम रहे हैं और इन्हें पता ही नहीं है कि जांच कैसे की जाती है। खैर, उठाया और मार दिया, जैसे कि हमेशा उत्तर प्रदेश में होता आया है। इसी तरीके की चर्चाएं हमेशा से चलती रही हैं और आज भी यही चल रही है। और लोग कह रहे हैं कि ये संयोग नहीं है कि जब आयशा नूरी सुप्रीम कोर्ट की दहलीज पर पहुंची और उसी दिन एक मुस्लिम कम्युनिटी से आने वाले तथाकथित बदमाश, जिसको सवा लाख का इनामी बताकर ढेर कर दिया गया, उसका नाम मोहम्मद गुफरान है। क्या संयोग नहीं है और क्या प्रयोग है, खबर के अगले हिस्से में समझ लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ उसका हाल आपके सामने बाद में रखेंगे। उससे पहले मुझे लगता है कि आयशा नूरी की शख्सियत को लेकर बात कर लेनी चाहिए। आयशा नूरी अतीक अहमद और अशरफ अहमद की वो बहन है जिन्हें आपने खूब देखा होगा गाड़ियों में चलते हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए। याद होगा आपको कि अहमदाबाद की जो साबरमती जेल है, जब उसे निकालकर अतीक अहमद को लाया जा रहा था, जब लग रहा था कि अतीक अहमद को रास्ते में एनकाउंटर में ढेर कर दिया जाएगा, तो आयशा नूरी दीवार बनकर अपने भाई के पीछे पूरे रास्ते चली हैं। आपने देखा होगा जब बरेली की जेल से अशरफ अहमद को निकालकर प्रयागराज ले जाया गया, तब भी आयशा नूरी डटी हुई थी। इसका इनको खामियाजा भी भुगतना पड़ा। इनको भी मुकदमे में आरोपी बना दिया गया। इनके पति मेरठ के रहने वाले हैं, डॉक्टर हैं, इनको उनको भी जेल में डाला जा चुका है। आयशा नूरी की भी तलाश की जा रही है, अभी तक वो पुलिस की गिरफ्त में नहीं आई हैं। आयशा नूरी के साथ साथ अभी तक शाइस्ता परवीन का भी कहीं कुछ पता नहीं चल पाया है। उनको लेडी डॉन और पचास हज़ार की नामी ना जाने क्या क्या बताया जाता है। इसी तरीके से अशरफ अहमद की पत्नी है जैनब, वो भी लापता हैं, उनका भी कोई सुराग नहीं लग पा रहा है। अब यहाँ छपी खबरों को थोड़ा सा देखना शुरू कर दीजिए। इन खबरों में बताया गया है कि शाइस्ता की, जैनब की और आयशा नूरी की तलाश में UP पुलिस जो है दिल्ली के शाहीन बाग इलाके में छापेमारी कर रही है। वैसे तो भोंपू मीडिया ना जाने कहाँ कहाँ उनकी तस्वीरें बता देता है, कहाँ कहाँ दिखा देता है। और आपको याद ही होगा कि एक जो बदमाश है, गुड्डू मुस्लिम जी से बताया जाता है, बमबाज बताया जाता है। कभी किसी शख्स की वीडियो ले आते हैं किसी होटल के बाहर से और उसे बेचारे को गुड्डू मुस्लिम बताने लग जाते हैं। ये हाल हो गया, पता नहीं लगा पा रहे हैं गुड्डू मुस्लिम है कहाँ। खैर, कुछ और चीज़ें आपके सामने रखें, फिर सुप्रीम कोर्ट वाली खबर से आपको रूबरू कराएंगे। आपको याद ही होगा तेरह अप्रैल का वो दिन जब असद के साथ गुलाम मोहम्मद नाम के शूटर को झांसी में पुलिस वालों ने ढेर कर दिया। उनके पास से जो विदेशी हथियार बरामद होने का दावा किया। इस घटना को दो दिन भी नहीं बीते थे कि उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में, जिसका नाम पहले इलाहाबाद हुआ करता था, वहां पर अस्पताल में मेडिकल कराने के दौरान ले जाकर पुलिस वालों की मौजूदगी में अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ अहमद की गोलियों से भूनकर हत्या करवा दी गई। तीन संस्कारी इस पूरे मामले में पकड़े गए, लवलेश तिवारी, अरुण मौर्य और शनि सिंह। तीनों संस्कारी वर्तमान समय में प्रतापगढ़ की जेल में रखे गए हैं। पहले इनको प्रयागराज की नैनी जेल ले जाया गया था, लेकिन उस दिन खबर आई कि अतीक अहमद का जो बेटा है अली, वो गंभीर रूप से घायल हो गया और उसने टेंशन में अपना सर दीवार में मार लिया। उसके बाद इनको वहां से निकाल लिया गया। हालांकि कुछ लोग ये कहते हैं कि ये लोग वहां पहुंचे और इन्होंने उसके ऊपर हमला किया और उसमें वो घायल हो गया, इसलिए इनको यहाँ से निकाला गया है। खैर, पर्दे के पीछे की क्या कहानी आज तक सामने नहीं आई है, लेकिन अभी जो चीज़ें चल रही हैं कि इन दोनों हत्याकांड को लेकर आयशा नूरी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई हैं। उन्होंने कहा है कि अतीक अहमद और अशरफ अहमद की जो हत्या की गई है उसमें सरकार का हाथ है। सरकार के शीर्ष पदों पर बैठे हुए अधिकारी, मंत्रीगण इसमें शामिल हैं। उन्हीं के इशारे पर इस हत्याकांड को अंजाम दिलवाया गया है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज को या किसी निष्पक्ष जांच एजेंसी को पूरे मामले की तहकीकात करनी चाहिए। आयशा नूरी ने अपनी अर्जी में असद का जो एनकाउंटर है, गुलाम मोहम्मद का जो एनकाउंटर है, उस पर भी सवाल उठाए हैं। कहा है कि वो भी एनकाउंटर संदिग्ध है। अब देखना दिलचस्प होगा कि जो ये अर्जियां दाखिल की गई हैं आयशा नूरी की तरफ से, क्या सुप्रीम कोर्ट इस पर कोई संज्ञान लेता है या सुप्रीम कोर्ट किस तरह से सुनवाई करता है, क्या कोई आयोग बनाता है। वैसे आपको याद ही होगा कि जब ये हत्याकांड हुआ था तो yogi सरकार ने कमेटी बना दी थी, उसको जिम्मेदारी दे दी थी। वो कमेटी क्या कर रही है, संस्कारियों के बारे में कुछ पता नहीं है, वो उनको किसने भेजा था, कहाँ से उनको पैसे मिले थे, उनके पास इतने महंगे हथियार कहाँ से आए थे, कुछ नहीं बताया जा रहा है। पूरे मामले को ढका छुपा कर ख़त्म करने का प्रयास किया जा रहा है। लेकिन आयशा नूरी जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई हैं, उससे लगता है कि मामला इतनी आसानी से सुलटने वाला नहीं है। अब यहाँ जो एनकाउंटर हो गया है गुफरान का, तो उसके बाद क्या ये एक मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कि सरकार के खिलाफ अगर ऐसे आवाज़ उठाई जाएगी तो और लोगों को भी ऐसे ही ठिकाने लगा दिया जाएगा। तो कितना ये एक बहन लड़ पाएगी अपने भाइयों को, अपने भतीजों को इंसाफ दिलाने के लिए, ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा। और आने वाले इतिहास के पन्नों में भी आयशा नूरी का नाम देखना होगा किस तरह से दर्ज किया जाएगा। आप बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।